लाम लाम भाई आरों कैसे हैं आप लोग हमें तो चीनते हुए सचिन चोधरी नाओ है माओ और भारती जनता पार्टी ने मंद्ध बिल्देस में सरकार बनावे की तयारी कल लए कमलनाथ की सरकार को गिरावे की पुक्ता तयारी कल लए यो बड़ो पूरो को पूरो घटना कर सबसे पहले आप आज को घटना करम देखो के आज भारती जनता पार्टी के नेता पृतिपक्ष गोपाल भारगाओ जो विधानसभा में है पूरमुक मंतरी सिवराज सिंग चोहान समेत तमाम बड़े नेता पोंचे राजभवन राजभवन में उनने राजपाल से मांग करी क सुनों आप गोपाल भार को काके रहें तेका जैसा कि अजबारे शुराजी ने कहा थोड़ा नीचे कर लो नीचे आइडी तो नीचे कर लो यह इस बात पर पर कोई इस बात पर पर दो राए नहीं हो सकती एक अल्पमत सरकार क्या राजपाल का इवाशन करवा सकती है तो न सब्सक्राइब करने का प्रयास किया जा रहा है जिसे हमराज जिपाल वहुदा से निवेदन करके उसको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि इस प्रकार का जो संकट है और विधायकों का यहां पर आना निश्य दूरूप से सरकार के लिए जिम्मभारी होती है लेकिन कल जिस प्रकार का घटित हुआ इसने मुझे लग रहा है कि प्रकार है पी हमारे सुरक्ष नहीं Kap snu और इस कारण आप सुनि आपने भारती एंटा पार्टी ने सीधी तैयारी कर लए है कि अब सरकार बना रही लेकिन गलत का है गलत जो है कि 230 की विधान सवा है बने के बेंगलूरूरू में बैठे उनको भोपाल लियावी तयारी है the लेकिन ना तो वे भुपाल आ रहे हैं ना उनको इस्तिफाब है फिलाल में सुईकार हो रहा हूँ अब उन 22 बधायक उनको कर दो अलग इसे अलग कर दो कायक है बे बधायक भारती अंता पार्टी के पक्ष में बोट नहीं कर सकत बोट करें तो उनको अमान नोजे और वे अगर भुपाल लोटे आए तो कांग्रिस के पक्ष में उनके जावे की उमीद भी है उनके कचू के भारती अंता पार्टी के रही कि गुरु अब हम जे बुलाई नहीं 22 बधायक अब जे 22 बधायक हो गए अलग तो 22 बधायक जब अलग हो गए सो सदन की संक्या बधान सवा की संक्या किते की हो गई 206 की अब अगर इन 206 बधायकों के बीच में अगर बोटिंग कराई जे है तो जी पार्टी को अपनों बहुमत साबित करने सो उख हो गए 104 चाने आए अब 104 अगर चाने आए तो कांग् अगर जिते एक भगे उमें और ना भग गए 24 तो अधिकतम 92 बधायक हैं कांग्रिस के पास और 92 के संगे संगे साथ बधायक अबे मान लो हाला कि उनकी भी कचू गारंटी नहीं या लेकर मान लो के निर्दली सपा बसपा भी कांग्रिस के संगे ठाड़े हो जें तो सदन क संग्या जो कुल 206 की है उमें कांग्रिस के पास है 99 बधायक और भारती जन्ता पार्टी के पास है 107 बधायक अब एक तरफ 99 एक तरफ 107 ऐसी स्थिती में साब समझ में आ रहो के 104 को आखड़ा भारती जन्ता पार्टी पूरो कर ले यानि सबसे पहले तो वह कमलना सरकार क गिराए फिर इन्हीं 107 बधायकों की दम पे अपनी सरकार बनाए और जो वे 22 बधायक हैं उनके इस्तीफा कराए इस्तीफा कराए उप चुनाओं होई है उप चुनाओं में फिर उनको टिकेट दाईजे नहीं जाजे ये वो आगे की राज नीती है लेकिन फिलहाल की स्थ इस्तीफी में बिना बहुमत की पूरो बड़ो पूरी बिधानसवा को जो बहुमत है 116 को बिना उटको पाए भी भालती इन्तापार्टी को बनाए सरकार को गिराबे की तैयारी में है और इके अलाबा अपनी सरकार बनाए की तैयारी में है जो पूरो गड़क भालती इन् जा है कि बेंगलूरू के बिधायक जब तक कमलनाथ की सरकार नहीं गिर रही तब तक भोपाल नहीं लोट रहे कम से कम भारती यंता पार्टी ने तैयारी कर लए अब कांग्रेस को जो पक्ष है कांग्रेस के पाद बहुत सीमित मौका बचे केवल जो मौका बचे हैं कि उन 22 बिधायक अगर भी लोट रहे तो फिर इस्थित्नी कच्छू सायद बन पाए लेकिन ऐसी उम्मीद लगनी रही दूसरी तरफ दस पंदरा बीस बिधायक एकटे भाजपास हैं इस्तीफा देदे में या बे भाजपा के खिलाब बूर्ट देदे में इकी भी उम्मीद नही बिधायक पहले छोड़ो फिर बहुमत कराओ तुम तो ने बांदे रखे कांग्रिस पार्टी किया रही लेकिन किते सुनवाई हुई है किते का हुई है अब जो लगत के अदालत में ही सायद इबात को फैसला हुई है कि आखिर का कहानी है लेकिन जो अदालत के जानकार हैं बेभी जा बताओ कि कौन हुई बिधायक अगर बोट डार्वे नहीं आरो सदर में तो आप उखो आयोगो तो घोसित कर सकत आप उगी सदस्ता तो खा सकत लेकिन उखो बात दे नहीं कर सकत कर वो बोट डार्वे आवे और जई बात की मजबूती जो है कहूं ना कहूं भाल बगले मिठार के रोटी पानी कलेउ नास्ता सब करवा रहे बियारू यारू सब होता ही बढ़िया बाजपा की नेताओं के संद्रक्षण मन पसंद को मिल लो तो उन्चे कहिए बै तुम कचू दिना और मजा कर लो कमलना सरकार कोसेश जाकर लिए कर या तो बिधान सबा को पक्ष में है और भालती इंता पार्टी ओई आधार पे अब कमलना सरकार को गिरा के अपनी सरकार बनावे की कोसिस में है जो पूरो को पूरो घटना करम है बिस्तार से हमने आपको बताओ और यही के बाद अब जो है पटा का फूर्वे की तैयारी भाजपा बारन ने कल ल है अब कभे फूर्वे को टेम मिले चार दनावाद चेह दनावाद दस दनावाद बहुतो जो है बड़े-बड़े राजपार बिधान सावाद द्यक्ष माननी नियाला है जिते जिते कहानी पहुंचे बे बताएं लेकन फिलाल भाजपा को जो गड़े थे वो सीदो गड़ कर दो हुंचे को